हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्ते। यूट्यूब चैनल Apna Kitchen And Crafts में आपका स्वागत है। आज हमने बनाया है होममेड कुरकुरा, आइए बताते हैं। घर पर कुरकुरा बनाने के लिए एक कटोरी चूरा लिया है, पोहा भी बोल सकते हैं आप। मैंने एक कटोरी लिया है, आप पतला मोटा कोई सा भी ले सकते हैं। बहुत अच्छा कुरकुरा लगता है इस तरह से। घर पे बनाएंगे कुरकुरा। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी मेहमान आ जाए चाय के साथ कुरकुरा दीजिए। थोड़ा सा बेसन चाहिए, अरारोट, इससे थोड़ा क्रंची बनता है कुरकुरा। चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी कलर के लिए आप कलर भी डाल सकते हैं। एक थाली लिया है हमने, इसी से जो है छान लेंगे छलनी की सहायता से आटे वाली। पोहे को अच्छे से छान लेते हैं। पोहे को इसी तरह से चाल लेते हैं। जो इसमें डस्ट बैठे होंगे वो निकल जाएंगे चालने से। इसी तरह से ठोक ठोक के चाल लेते हैं अच्छे से। ये देखिए, इसी तरह से बारीक जो है मिट्टी जमा होती है वो निकल जाती है इसको चालने से। एक बाउल लेते हैं, चूरे को उसी में डाल लेते हैं। इसका पाउडर बनाना है। मिक्सी जार में इसको डाल के बारीक पाउडर बना लेते हैं। आइए, इसका पाउडर बन गया है। इसी तरह से पाउडर बना लेना है। पाउडर ज़्यादा बारीक हो या ना हो, मोटा भी चल जाएगा। इसी तरह से होना चाहिए। इसको एक बर्तन में खाली कर लेते हैं। जिस कटोरी से पोहा लिया था उसी कटोरी में इसको डाल लेते हैं पाउडर को, क्योंकि बारीक पीसने के बाद, पाउडर बनाने के बाद ये कम हो जाता है। देखिए, एक कटोरी पोहा लिया था, आधी कटोरी बची है। आप कुरकुरा अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो दो कटोरी चूरा या पोहा ले सकते हैं आप। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसी कटोरी से बेसन को भी नाप लेंगे। एक, दो, तीन, हमने तीन चम्मच बेसन डाला है इसमें। इसको मिक्स कर लेंगे इसी में। इसी तरह से मिक्स करना है। लाल मिर्च पाउडर, आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं, मैंने नॉर्मल मिर्च ली है। थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच। नमक स्वाद के अनुसार लीजिए, क्योंकि जो है हमको बाद में भी डालना पड़ेगा इसमें कुरकुरा रेडी करने के बाद। इसको फिर से बॉल में मैंने डाल लिया है। इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। घर पे कुरकुरा बनाएंगे, बहुत टेस्टी बनता है। मैंने गैस पे पैन चढ़ा दिया है, उसमें उसी कटोरी से एक कटोरी पानी डाल दिया है। इसको थोड़ा गर्म हो जाने देते हैं। अब थोड़ा थोड़ा करके चूरे का पाउडर, पोहे का पाउडर इसी में डाल देते हैं। इसका एक डो बनाना है हमको। अब ये जब तक पानी इसमें पूरी तरह से मिल ना जाए, जब तक इसको चलाते रहेंगे। एकदम मीडियम आंच में ही इसको पकाना है। इसी तरह से गाढ़ा हो जाएगा, पानी सोख जाएगा इसमें चूरे में। इसको थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं, एक बर्तन में निकाल लेते हैं। सारे चूरे के डो को इसी में निकाल लेते हैं। इसी में हमको अरारोट मिला लेना है। आप चावल का आटा भी मिला सकते हैं। हम हमने तीन से चार चम्मच अरारोट लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसी में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, दो तीन चम्मच। इससे सानने में आसानी होती है डो बनाने में। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसी तरह से इसको हाथों से मिक्स करते हुए चलेंगे। थोड़ा सा कलर देने के लिए हल्दी पाउडर डाल दिया है। अगर आपको रेड कलर पसंद है तो आप बाज़ार से रेड कलर ला के डाल सकते हैं। थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के इसको मसलेंगे। एक मुलायम डो रेडी करना है। इसी तरह से इसको मसलेंगे अच्छे से। जितना अच्छा हम इसको मसल के डो रेडी करेंगे उतना अच्छा रेडी होगा। ये देखिए, ना ज़्यादा सख्त है ना ज़्यादा मुलायम है। इसी तरह से डो रेडी हो जाएगा। अब छोटी छोटी लोइयां लेके कुरकुरे का आकार देते हैं। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं।
इसी तरह से उंगली गोल गोल घुमा के उंगली की साइडों में ले जाते हैं। टेढ़ा मेढ़ा बनता है कुरकुरा तो इसलिए टेढ़ा मेढ़ा आकार देना है। ये देखिए, इसी तरह से धीरे से उंगली की साइड में ले जाएँगे, ये टेढ़ा मेढ़ा बन जाएगा। आइए एक और बना के दिखाते हैं। छोटी सी लोई लेंगे, हथेली की सहायता से इसको इस तरह से करेंगे, उंगली की साइड में ले जाएँगे। ये देखिए, इसी तरह से टेढ़ा मेढ़ा बन जाएगा। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। आपको लंबा पसंद है, आप लंबा भी बना सकते हैं। टेढ़ा मेढ़ा बनाना चाहते हैं, टेढ़ा मेढ़ा बना सकते हैं। खाने में इतना टेस्टी होता है, बहुत अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है ये। आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं कई महीनों तक का, मतलब ये बहुत कुरकुरा बना रहता है, ख़राब बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि केमिकल का इस्तेमाल ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। इसी तरह से मैंने जो है सारा कुरकुरा रेडी कर लिया है। तेल भी मैंने कढ़ाई में चढ़ा दिया है, थोड़ा सा इसको गर्म हो जाने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। एक एक करके सारे कुरकुरे इसी में डालते हैं। जब शुरुआत में हम कुरकुरे इसमें डालेंगे तो गैस की फ्लेम तेज़ होनी चाहिए ताकि कुरकुरा ऊपर से अच्छे से पक सके। जब एक सतह पक जाएगी तब जब थोड़ा ये पक जाएगा दो चार मिनट के लिए, फिर फ्लेम को गैस की धीमे कर देंगे, मीडियम आंच, ताकि वो धीरे धीरे अंदर भी पक सके। इसी तरह से कुरकुरों को पका लेंगे। ये थोड़ा सा फूलेगा भी, बनने में बहुत क्रंची लगता है। आप इसको दोस्तों को, मेहमानों को खिला सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। मैंने हल्दी डाला था, बिल्कुल मार्केट के जैसे कुरकुरा रेडी हुआ है। आप इसमें रेड कलर भी डाल सकते हैं खाने वाला। हमने हल्दी का यूज़ किया है, आप अपने चॉइस के हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं। इसी तरह से इसको पका लेते हैं अच्छे से। जब तक कुरकुरा रेडी हो रहा है, थोड़ा सा मसाला रेडी कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक ले लेते हैं, चाट मसाला, चाट मसाले में भी नमक होता है, उसी हिसाब से लीजिएगा। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। इन सारी सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि गरम-गरम जब कुरकुरा रेडी करेंगे, जब निकालेंगे तो मसाला तुरंत ही मिलाना होता है।
उसी में चिपक जाएगा अच्छे से। देखिए कुरकुरा हमारा कितना अच्छा रेडी हुआ है। पकने के बाद ये ऊपर तैरने लगता है कुरकुरा। ये देखिए, जितना डार्क कलर आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। किसी को डार्क कलर पसंद है, किसी को हल्का पसंद है, वो आपके ऊपर है। इसी तरह से सारे कुरकुरे को तल लेते हैं। बहुत ही क्रंची बनता है। गर्मा गर्म में ही मसाले ऐड करने हैं। इसको मिलाने के बाद ऐसे हिला लेते हैं। जो सा फ्लेवर आपको अच्छा लगे उस हिसाब से मसाला मिला सकते हैं। ऐसे ऐसे बहुत ही क्रंची बना है। जैसे जैसे फ्राई करते जाएंगे, इसमें मसाला ऐड करते जाएंगे। निकालने के बाद, तलने के बाद कुरकुरे हल्के हो जाते हैं तो वो ऊपर तैरने लगते हैं। इसी तरह से
सारे कुरकुरों को निकाल लेते हैं।
सारे कुरकुरे को रेडी कर लेते हैं।
ये देखिए कितनी आवाज़ आ रही, कितने क्रंची बने हैं।
आपको KURKURE की RECIPE कैसी लगी है आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमको कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको। कुरकुरों को निकालने के बाद इसी तरह से बर्तन में डाल देते हैं। गर्मा गर्म कुरकुरों में मसाले डाल देते हैं, क्योंकि इसी तरह से जो है मसाले अगर मिक्स करेंगे तो कुरकुरे में अच्छे से चिपक जाएंगे। इसी तरह से इसको कर लेते हैं। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे इसी तरह से। देखिए दोस्तों, कुरकुरे हमारे रेडी हो चुके हैं, अंदर तक पूरी तरह पक चुके हैं। इसी तरह से KURKURE की RECIPE होएगी। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। कुरकुरे हमारे रेडी हो चुके हैं, खाने में बहुत टेस्टी है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं महीनों तक, ख़राब नहीं होगा। जब भी जी करे चाय के साथ कुरकुरे निकालिए, खाइए, टेस्टी लगता है।